Primary health care, प्राथमिक स्वास्थ्य सेवा। Primary health care की definition. Primary health care is essential health care, जरूरी स्वास्थ्य सुविधाएं made universally accessible to individuals, जो कि देश के प्रत्येक नागरिक के पास हो, एंड एक्सेप्टेबल टू देम, और वो उसको खुशी से स्वीकार करे, थ्रू their full participation, और इनको स्वास्थ्य सेवाओं को प्राप्त करने में उसका खुद का भी योगदान हो, at a cost the community and country can afford. और ये सुविधाएं कोई में लागत इतनी आनी चाहिए कि आपकी कंट्री और आपका गांव जहाँ पे आपको मिल रही है आपकी वो जगह उसको अफोर्ड कर सके, ये नहीं कि इसको करने में कर्ज में दब जाए। Primary health care ये जो नाम है ये एग्जिस्टेंस में आया था 1978 में, 1978 में। हालांकि इसके पहले 1946 में बोरे कमेटी ने इससे मिलती जुलती चीज सजेस्ट की थी, पर यह नाम जो है primary health care ये 1978 में काम में आया था। और ये कहाँ आया था? Alma-Ata में कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें ये नाम दिया गया था। और primary health care इसके जो भी प्रिंसिपल्स हम आगे डिस्कस करेंगे ये हर देश के लिए वैलिड हैं, चाहे गरीब देश हो चाहे अमीर देश हो। हालांकि देश के हिसाब से जो primary health care वो कैसे दी जाएगी ये अलग-अलग तरीके से दी जा सकती है, गरीब देशों में अलग और अमीर देशों में अलग। और ये माना गया था कि primary health care ही वो चीज है जिसके द्वारा हम health for all achieve कर पाएंगे बाय 2000 एडी, प्रत्येक व्यक्ति के लिए स्वस्थ जीवन अफोर्ड कर पाएंगे 2000 तक। क्या यूज करके? Primary health care. Elements of primary health care, ये क्या होता है elements of primary health care, ये हम आपको एक्सप्लेन करते हैं। जनरली ये माना जाता है कि health care मतलब आपको जो चिकित्सा दी जाती है वही health care होती है, पर ऐसा नहीं है। जो चिकित्सा सेवाएं हैं, medical care, ये आपकी health care का एक छोटा पार्ट है सिर्फ। और जो चिकित्सा सेवाएं या medical care है इनमें इंक्लूड होता है मेडिकल एजुकेशन, मेडिकल रिसर्च, दवाइयाँ, मशीनें वगैरह वगैरह। लेकिन ये तो आप भी मानेंगे कि ऑप्टिमम health जो है कि अच्छा स्वास्थ्य सिर्फ चिकित्सा के द्वारा नहीं होता है, और भी सेक्टर्स इनमें इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि न्यूट्रिशन, खान पान अच्छा हो, साइंटिफिक हो तो आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहती है और आपकी बॉडी की फिजियोलॉजी अच्छी रहती है, आप बीमार नहीं पड़ते हैं। Drinking water, safe drinking water आपके पास हो तो बीमारियों से बचे रहते हैं।
Safe disposal of waste and excreta हो, यहाँ वहाँ ना फैले, बीमारी नहीं फैले तो बीमारी से बचे रहते हो। आपको इम्यूनाइजेशन, वैक्सीनेशन, टीकाकरण पूरा मिले। फिर आपको स्वास्थ्य संबंधी जानकारी, हेल्थ एजुकेशन मिले, जिससे आप अपने को स्वस्थ रख सकें। ये जरूरी है हेल्दी रहने के लिए। तो खाली चिकित्सा की जरूरत नहीं है, और भी बहुत सारे सेक्टर्स आपकी अच्छी हेल्थ के लिए जरूरी हैं और ये लिस्ट काफी लंबी है। इसीलिए एक basic minimum package of services from different sectors, एक बेसिक मिनिमम सर्विसेज का नंबर है जो कि सिर्फ हेल्थ सेक्टर से नहीं है, दूसरे सेक्टर से भी है, जैसे एजुकेशन वगैरह, हम अभी आगे बात करेंगे, जिनका की अफेक्ट पड़ता है आपकी हेल्थ पर या उन चीजों पर जो आपकी हेल्थ को खराब करती है उनको हटाने पर। तो ये जो सर्विसेज हैं अलग-अलग सेक्टर्स की, इनको, इनमें जो बेसिक मिनिमम है इनके पैकेज को कहते हैं primary health care के elements. So the services included in this package are the elements of primary health care. ये कुछ एग्जाम्पल हैं कि आपकी हेल्थ पे चिकित्सा के अलावा और किस-किस चीज़ों का असर पड़ता है। लेफ्ट में वो लिस्ट है जो आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। अच्छा खाना, सेफ ड्रिंकिंग वाटर, सैनिटेशन, साफ सुथरा वातावरण, अच्छी चिकित्सा सुविधाएँ, पढ़ाई लिखाई, सोशल सिक्योरिटी, मतलब आप काम पे जाते हैं तो वहाँ पे आपको, आपको इज्जत दी जाती है, आपको एक्सप्लॉइट नहीं किया जाता, वुमेन के राइट्स वगैरह वगैरह। और राइट में वो लिस्ट है वो चीज़ें जो आपकी स्वास्थ्य पे खराब असर डालती हैं और जो अलग सेक्टर्स हैं वो अलग-अलग सेक्टर्स इन चीज़ों को हटाने में काम करते हैं। मेल न्यूट्रिशन, पानी साफ नहीं होना, सैनिटेशन नहीं होना, ये सारी चीज़ें जो आपकी हेल्थ को। तो अब आप आपको बताएँगे वो एलिमेंट्स जो primary health care का पार्ट हैं। ये आठ एलिमेंट्स हैं। Education concerning prevailing health problems, मतलब लोगों को ये बताना, जानकारी देना कि उनके एरिया में कौन-कौन सी बीमारियाँ हैं और वो उनसे कैसे बच सकते हैं या उनसे निजात पा सकते हैं। दूसरा, promotion of food supply and proper nutrition, मतलब लोगों को खाना बराबर मिले और अच्छी क्वालिटी का खाना मिले, स्वास्थ्यवर्धक खाना मिले।
तीसरा, adequate supply of safe drinking water and basic sanitation. जो पानी मिले वो हर इंसान को साफ पानी मिलना चाहिए जिससे बीमारी से बचा रहे और उसकी स्वच्छता का गारंटी होनी चाहिए ताकि बीमारियाँ ना फैले। चौथा, maternal and child health care including family planning, माँ जच्चा बच्चा का ख्याल रखना, उनकी हेल्थ का ख्याल रखना, और इसमें इंक्लूडेड है family planning भी कि भाई अपने कितने बच्चे करने हैं उनको प्लान करके और कैसे वो बच्चे उतने रखते हैं जितने आप चाहते हैं। तो ये हर एक इंडिविजुअल के पास ऑप्शन होना चाहिए। पांचवा, immunisation against major infectious disease. आपके एरिया में जो जो मेजर इन्फेक्शियस डिजीजेस हैं और उनके लिए टीका मौजूद है तो ये हर बाशिंदे को लगना चाहिए। छठा, prevention and control of locally endemic diseases. उस इलाके में जो बीमारियाँ फैली हैं उनके लिए उनसे बचाव के का कदम उठाना और उनको कंट्रोल करने के कदम उठाना। आप देखें जो फर्स्ट पॉइंट था वो ये था कि लोगों को बताना, उनको जानकारी देना कि वो कैसे बच सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। और छठा है कि एडमिनिस्ट्रेशन खुद क्या कदम उठाता है उन डिजीजेस को बचा से लोगों को बचाने के लिए और कंट्रोल करने के लिए। सातवां एलिमेंट है appropriate treatment of common diseases and injuries, कि अब वो वो पार्ट होता है जो चिकित्सा कहा जाता है कि ये सब के बाद जो डिजीज हो जाए किसी को तो उसका ट्रीटमेंट, या अगर चोट लग जाए तो उसका ट्रीटमेंट, ये भी हर एक इंसान के पास उपलब्ध होना चाहिए। और आठवां, प्रोविजन ऑफ एसेंशियल ड्रग्स। ये जो चिकित्सा लास्ट में है, इसका जो, इसके लिए जो भी दवाइयाँ चाहिए वो भी उपलब्ध होनी चाहिए, चाहे वो सरकार दे या आप खरीद कर कैसे भी हो, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि दवाई की कमी की वजह से चिकित्सा नहीं हो पाई। अब है principles of primary health care, वो सिद्धांत जिन पे primary health care based है। पीछे थे एलिमेंट्स की Primary health care में क्या क्या इंक्लूड, क्या पैकेज इंक्लूड होने चाहिए जिससे आप कहें कि हाँ Primary health care आपको पूरी बराबर मिल रही है। अब ये सिद्धांत क्या है, किस सिद्धांत पे आधारित है primary health care? Equitable distribution, मतलब बराबर बराबर वितरण। समाज के हर वर्ग को ये आठ सुविधाएँ जो हमने पीछे डिस्कस की उपलब्ध होनी चाहिए। जो जरूरतमंद लोग हैं उनके पास भी उपलब्ध होनी चाहिए, चाहे वो बहुत अमीर हो चाहे बहुत गरीब के वर्ग से हो, लेकिन ये आठ चीजें उसको उसी तरह से मिलनी चाहिए जैसे किसी एक अमीर इंसान को मिले।
कोई असंतुलन नहीं होना चाहिए। दूसरा, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, मतलब समाज का सहयोग। जिस कम्युनिटी के लिए यह स्वास्थ्य सेवाएँ दी जा रही हैं वो उनके खुद के सहयोग से डेवलप करी जानी चाहिए। इनको हम इन प्रिंसिपल्स को बाद में भी डिस्कस करेंगे थोड़ा डिटेल में। तीसरा, multi sectoral coordination, inter sectoral coordination. अब जैसे हमने पीछे डिस्कस किया कि खाली चिकित्सा केंद्र जो है वो आपकी हेल्थ को इंश्योर नहीं कर सकते, वो आठ चीजों में खाली लास्ट के दो पॉइंट्स हैं, बाकी सारे तो दूसरे सेक्टर्स हैं। तो ये बहुत जरूरी है कि ये सारे सेक्टर्स मिल के काम करें और ये इंश्योर करें कि प्रत्येक पर्सन का उस कम्युनिटी में जो स्वास्थ्य है वो अच्छा रहे। चौथा प्रिंसिपल है अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी। इसका मतलब वो टेक्नोलॉजी जो कि कारगर हो और लेकिन इस तरह से इस्तेमाल की जाए कि लोगों को बहुत ज्यादा महँगी भी ना पड़े। ये सारे प्रिंसिपल्स हम आगे। पहला प्रिंसिपल इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, बराबर बराबर वितरण। इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये है कि universal access to health services irrespective of the ability to pay, चाहे अमीर आदमी हो चाहे गरीब आदमी हो, चाहे वो पैसे दे के ले और पैसे नहीं है तो उसको बिना पैसे के मिले, लेकिन प्रत्येक व्यक्ति को ये आठ सर्विसेज मिलनी चाहिए। इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन। अगर इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, जो कि अनफॉर्चुनेटली ऐसा है, तो कुछ लोग हैं जिनको बेसिक मिनिमम केयर भी नहीं मिलती है, खाना पीना भी नहीं मिलता है, साफ पानी भी नहीं मिलता है, और कुछ पॉपुलेशन है जिनमें सारी की सारी हेल्थ सर्विसेज कॉन्सेंट्रेटेड है, तो वो कहते हैं कि इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। तो अगर इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन करना है तो क्या करना होगा कि जो सरकार है वो अपने रिसोर्सेज वहाँ इन्वेस्ट करे, उन एरियाज में इन्वेस्ट करे जहाँ पे उनकी असली जरूरत है, जरूरतमंद लोग रहते हैं। और इसके अलावा उन लोगों को हाई प्रायोरिटी देनी चाहिए उस पॉपुलेशन में जो जरूरतमंद हैं। मतलब एक तो वो ज्योग्राफिकल एरिया जहाँ पे जरूरत ज्यादा है, और दूसरा उनमें भी पॉपुलेशन में वो ग्रुप्स जिनमें लोग ज्यादा जरूरत है, जैसे कि औरतों को, बच्चों को, गरीब लोगों को, या उन एरियाज में जहाँ पे अभी सुविधाएँ नहीं हैं। तो इसका मतलब क्या करना होता है, अगर हमको इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन इंश्योर करना है तो हम क्या करेंगे? हमें पहले आइडेंटिफाई करना है वो एरियाज जो सबसे ज्यादा रिस्क पे हैं, वो ग्रुप्स पॉपुलेशन में जो सबसे ज़्यादा रिस्क पे हैं उनको आइडेंटिफाई किया। फिर उनको हमने पूरी केयर दी continuum of care continuum of care का मतलब है कि पहले तो हमने उनको इतनी अच्छी स्वास्थ्य सुविधाएँ दी कि वो हेल्दी रहें। फिर उनको हमने टीकाकरण किया जिससे वो बीमारियों से बचे रहें। उसके बावजूद भी अगर उनको बीमारी हो गई तो उनको हमने ट्रीटमेंट दिया और अगर उनको ज़्यादा ट्रीटमेंट की ज़रूरत है तो हमने आगे रेफर किया जहाँ पे उनको बराबर बड़ा ट्रीटमेंट भी मिला। और तीसरा, वो फैक्टर्स हटाने हैं जिनसे कि स्वास्थ्य, जिनका स्वास्थ्य पे खराब असर होता है। Equitable distribution is the key to attain health for all. Health for all obviously तभी हो सकता है जबकि इन आठ सेवाओं का इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो। तो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन की अभी की सिचुएशन क्या है? ये कोई बहुत अच्छी नहीं है। अलग अलग कंट्रीज़ में बहुत इनइक्वालिटीज़ हैं। कोई कंट्री बहुत अमीर है, उन पर सबके पास स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं, सभी स्वस्थ रहने की वो रखते हैं और कुछ में नहीं है। कंट्री के अंदर भी जो बहुत इनइक्वालिटी बहुत है, जो शहरी का एरियाज हैं उनमें ज़्यादा चिकित्सा सुविधाएँ और हेल्थ सर्विसेज हैं, और शहरी एरिया में भी जो झुग्गी झोपड़ी हैं, स्लम्स हैं, उनमें ये चिकित्सा सुविधाएँ और स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं हैं। तो इसलिए इनक्वालिटी हो जाती है स्वास्थ्य सुविधाओं की रूरल एरिया में, ग्रामीण इलाकों में और अर्बन स्लम्स में। तो Primary Health Care का काम ये है कि ये जो डिफरेंस है इसको गैप को फिल करे और जो सरकारी हेल्थ केयर सिस्टम है, स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं, वो शहरी लोगों से हटा के सुविधाएँ वहाँ तो काफ़ी हैं, वहाँ प्राइवेट भी बहुत हैं, सेमी गवर्नमेंट भी बहुत हैं। अब जो इन्वेस्ट करे वो ग्रामीण इलाकों में करे और अर्बन स्लम्स में करे, ताकि जो स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं वो लोगों के उतनी पास पहुँच सके जितनी पास पॉसिबल। कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, समाज का योगदान। पहले हम इसकी डेफिनेशन कर लेते हैं। The process by which individuals and families assume responsibility for their own health and that of the community they live in. मतलब समाज ये स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान करने में समाज का भी सहयोग होना चाहिए, जैसे कि लोग खुद अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें और ये चिकित्सा सुविधाएँ और स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान करने में जितना हो सके उतना सहयोग दें, खुद भी ये सुविधाएँ दें। तो अगर कम्युनिटी पार्टिसिपेशन या समाज का योगदान सफिशिएंट है तो उसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं? पहला सेल्फ रिलायंस एंड सस्टेनेबिलिटी मतलब जो जो समाज को ये सुख स्वास्थ्य सुविधाएँ दी जा रही हैं, वो अपने आप में पूर्ण है, अपना ख्याल खुद रख पा रहे हैं। जैसे कि, जैसे मान लो लोगों ने अपने यहाँ पे ही सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट खोल लिया और सेफ़ वाटर का इंतज़ाम कर लिया तो लोगों ने खुद अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखा। और ये चीज़ें चाहे कोई भी सरकार आए, ये बनी रहेंगी क्योंकि लोग खुद इसको मेंटेन कर रहे हैं। इसको कहते हैं सेल्फ रिलायंस एंड सस्टेनेबिलिटी लोगों को ये पता चल जाए कि उनकी हेल्थ प्रॉब्लम्स उस एरिया में क्या क्या है और वो सीख जाए कि इन बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है। तो खाली पैसिव बेनिफिशियरीज नहीं रहे कि सरकार आके हमको सुविधा देगी तो हम लेंगे, वो खुद कर सकते हैं। वो सरकार से मांग सकते हैं, डिमांड कर सकते हैं, अगर उनको पता है कि उनको क्या चाहिए, और खुद भी बना सकते हैं अगर वो कर सके तो। दूसरा क्या फ़ायदा है कम्युनिटी पार्टिसिपेशन का? वो ये है कि जो कल्चरल बैरियर है स्वास्थ्य सुविधाओं और लोगों के बीच में, उसको वो ओवरकम कर सकते हैं। इसका ये मतलब है कि जैसे सरकार को स्वास्थ्य सुविधाएँ देती हैं, लेकिन वो उस पर्टिकुलर समाज में लोगों को हो सकता है थोड़ी अटपटी लगे, उनकी आँखों में चुभे, इस वजह से वो उसको इस्तेमाल तो नहीं कर पा रहे, लेकिन कुछ कह नहीं सकते क्योंकि वो सरकार दे रही है लेकिन वो उसको यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। तो जो कम्युनिटी पार्टिसिपेशन है, इसमें अगर लोग समाज के खुद के लोग आपको स्वास्थ्य सुविधाएँ देंगे तो वो इस भाषा में देंगे और इस तरह से देंगे कि लोगों को वो एक्सेप्ट हो जाए, या वो लोगों को समझा देंगे कि ये उनके लिए क्यों अच्छी है और वो उसको एक्सेप्ट कर लें। लेकिन इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि उस समाज में से कुछ लोग को ट्रेनिंग दी जाए, जिससे कि उनमें वो कैपेबिलिटी आए कि उस स्वास्थ्य सुविधा को उस फॉर्म में ला सकें, चेंज करके, इम्प्रोवाइज करना जिसको कहते हैं, जो कि उनके समाज के लोगों को एक्सेप्टेबल हो जाए, वो उसको स्वीकार कर लें। तो सरकारी सिस्टम की, हेल्थ सिस्टम की यहाँ पे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि वो उन लोगों को सही साइंटिफिक वे में ट्रेन करें कि लोग इस चीज़ को, सुविधाओं को अपनी तरह से समाज को प्रस्तुत कर सकें। और ये भी जरूरी है कि वो हेल्थ सिस्टम से ये पूछे कि क्या हमने जो इनोवेशन किया है क्या ये ठीक है। तो it is a responsibility of the health system to explain and provide clear information about the favourable and adverse consequences of this interventions. तीसरा फायदा कम्युनिटी पार्टिसिपेशन का कि कम्युनिटी से, उस समाज से आपकी बेटर कम्युनिकेशन हो जाती है, क्योंकि जो सरकारी हेल्थ सिस्टम है वो इन कार्यकर्ताओं द्वारा कम्युनिकेट करता है। वहीं के समाज के खुद के लोग स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान भी कर रहे हैं, उनकी भाषा में प्रदान कर रहे हैं, और लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं वो लेके सरकारी सिस्टम के पास जा रहे हैं। सरकारी सिस्टम उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और उस का आंसर इन्हीं ट्रेंड लोगों को दे देते हैं जो कि वापस समाज में जाके उनको समझाते हैं।
तो इसलिए जो समाज, जो स्वास्थ्य संबंधी जानकारी है, वो ज़्यादा अच्छे से पेनिट्रेटेड कर पाएगी उस समाज में अगर कुछ ट्रेंड कम्युनिटी वर्कर्स जो किसी समाज से निकले हैं, उनको इन्वॉल्व करा जाए और उनको मोटिवेट किया जाए कि आप लोगों में ये अवेयरनेस फैलाएँ और लोगों की प्रॉब्लम्स हमारे पास लेके आएँ और हम सॉल्यूशंस लोगों के पास लेके जाएँ। चौथा फ़ायदा कि इन स्वास्थ्य सुविधाओं को प्रदान करने में कभी कभी जगह की कमी पड़ सकती है कभी कभी सरकार के पास पैसे की कमी पड़ सकती है या कभी कभी ट्रेड पर्सनल की कमी पड़ सकती है। तो अगर सामाजिक सहयोग पूरा है तो ये लोग जो जिस समाज के लिए सुविधाएँ प्रदान की जा रही हैं, वो लोग कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। वो लोग अपने लेबर दे सकते हैं, अपनी ज़मीन दे सकते हैं, अपनी कोई बिल्डिंग दे सकते हैं, यहाँ तक कि पैसे भी इकट्ठे करके दे सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ी तो। तो ये फ़ायदा है सामाजिक सहयोग या कम्युनिटी पार्टिसिपेशन की। डब्ल्यू एच ओ भी यही कहता है कि कम्युनिटी पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है और कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के लिए बेस्ट तरीका है कम्युनिटी हेल्थ वर्कर को एम्प्लॉय करना मतलब कि समाज में से निकले हुए लोग जो कि स्वास्थ्य सुविधाएँ प्रदान करें। ये जो कम्युनिटी हेल्थ वर्कर हैं finally first level of contact बनते हैं किसमें? समाज के लोगों में और health care system official system जो है। और इन लोगों को जो कि समाज में से ही चुने जाते हैं, इनको छोट छोटी सी ट्रेनिंग दी जा सकती है, जिससे वो छोटी छोटी सुविधाएँ प्रदान कर सकें और लोगों के बीच में जानकारी दे सकें। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि वो समाज के ही लोग हों और समाज ने ही उनको चूज़ करके आपके पास भेजे कि हाँ जी, इनको आप ट्रेन कर दीजिए। और ये भी ज़रूरी है कि इनको ट्रेन किया जाए और समय समय पे बार बार ट्रेन किया जाए, रीट्रेन किया जाए, क्योंकि नई नई चिकित्सा सुविधाएँ बनती रहती हैं, कुछ पुरानी रिडंडेंट हो जाती हैं, तो इनकी रीट्रेनिंग भी बार बार करते रहने चाहिए और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हेल्थ सिस्टम या सरकार की है। जब कोई भी प्रॉब्लम आए इन सर्विसेज को देने में या थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड इलाज की ज़रूरत पड़े, तो ये जो ट्रेंड कम्युनिटी हेल्थ वर्कर है, इनके पास कोई ऐसा बंदा होना चाहिए जो साइंटिफिकली टेक्निकली क्वालिफाइड हो और ये उससे जाके पूछ सकें और फिर अपनी भाषा में जाके समाज में बता सकें या ट्रीटमेंट दे सकें या बता सके कि क्या करना है। ये भी ज़रूरी है, एक तो ट्रेनिंग और एक ऐसा टेक्निकली क्वालिफाइड बंदा जिसके पास ये लोग जाके पूछ सकें। इंडिया में एग्जाम्पल कम्युनिटी पार्टिसिपेशन का विलेज हेल्थ गाइड से शुरू हुआ था, जो कि अब नहीं ट्रेन किए जा रहे हैं, इनकी जगह ले ली है आशा ने, एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट ने, आंगनवाड़ी वर्कर, ट्रेंड दाई, village health sanitation and nutrition committee. तो इनकी ट्रेनिंग और समय समय पर रीट्रेनिंग होती रहती है और टेक्निकली क्वालिफाइड बंदा जिनके, जिसके पास ये लोग जा सकते हैं अपनी परेशानियाँ लेके, वो है इमीडिएटली टेक्निकली ट्रेंड उनके ऊपर जो है वो है auxiliary nurse midwife ANM.
तीसरा सिद्धांत या प्रिंसिपल है इंटर सेक्टोरल कोऑर्डिनेशन, यानी कि वे क्षेत्र जो आपके स्वास्थ्य पे असर डालते हैं उनका आपस में मिलजुल के काम करना। हमने जैसे पहले कहा medical care या चिकित्सा स्वास्थ्य संबंधी स्वास्थ्य सुविधाओं का एक छोटा पार्ट है सिर्फ। वो तभी काम आता है जब किसी की health, किसी का स्वास्थ्य खराब हो जाए और बीमारी हो जाए। Primary health care, जैसे हमने पीछे बात की, health promotion, disease prevention and then management of disease if it occurs, ये होती है primary health care की पहले स्वास्थ्य को और अच्छा करो, डिजीज को प्रिवेंट करने के लिए चीजें करो और फिर भी अगर बीमारी हो जाए तो तब चिकित्सा दो। तो ये करने के लिए हमको चिकित्सा सुविधाओं के अलावा दूसरे क्षेत्रों पे भी बहुत निर्भर होना पड़ता है, उनका इनफैक्ट योगदान ज्यादा है। तो इसलिए primary health care को अलग अलग जो सेक्टर्स की जरूरत पड़ती है उनके एग्जाम्पल कि अच्छा न्यूट्रिशन स्टेटस हो तो बीमारियाँ कम होती हैं, साल में एक आध बार बीमार पड़ते हो। लेकिन न्यूट्रिशन स्टेटस आपका कैसे बेटर हो सकता है, वो एग्रीकल्चर में एडवांसेस से, होम इकोनॉमिक्स बेटर हो जाएँ, कैसे पैसे बजट को मैनेज करना है, इन चीज़ों से। एग्रीकल्चर सेक्टर डेवलपमेंट से फूड की अवेलेबिलिटी बढ़ जाएगी, हेल्थी फूड खाने से लोगों की health वैसे ही अच्छी होगी। एजुकेशन सेक्टर, भाई स्पेशली वुमेन एजुकेशन, तो, तो औरतों को, माओ को, पत्नियों को पता होगा कि किस प्रकार का खाना खाएँ और अपने परिवार को खिलाएँ जिससे उनका health अच्छा रहे। और वो खाना जो लोकली अवेलेबल है, सस्ता है, लेकिन फिर भी स्वास्थ्यवर्धक है, हेल्दी है, वो कौन से हैं वो चीजें। दूसरी चीज और चीज कि जो पानी पीने का हो वो साफ अवेलेबल हो तो ऑब्वियसली इससे बीमारियाँ उस समाज में कम होंगी। तो ये जो साफ पानी पिलाने वाली जो भी क्षेत्र है उसका भी योगदान जरूरी है। Similarly safe disposal of waste and excreta. और हाउसिंग, ऐसा घर जो कि लोकल क्लाइमेट के हिसाब से बना हो और आपके स्वास्थ्य को स्वास्थ्यवर्धक हो, इसको कहते हैं हेल्थफुल हाउसिंग। फिर रोड कनेक्टिविटी, जो रिमोटेस्ट विलेज है, दूर दराज के गाँव हैं, उनमें रोड कनेक्टिविटी अगर अच्छी है तो ऑब्वियसली उनकी इकोनॉमिक कंडीशन बेटर हो जाएगी, पैसे उनके पास ज़्यादा आ जाएँगे क्योंकि वो अपनी चीज़ें दूर तक बेच पाएँगे। इसके अलावा स्वास्थ्य सुविधाएँ वहाँ तक, पढ़ाई लिखाई, टीचर्स और स्कूल के स्टाफ वहाँ तक पहुँच पाएँगे उस एरिया में। तीसरा, जिन लोगों को वहाँ की स्वास्थ्य सुविधाओं से ऊपर उठ के ज़्यादा चिकित्सा की ज़रूरत है उनको जल्दी से जल्दी पास के हॉस्पिटल या दूर दराज के बड़े हॉस्पिटल ले जाने में आसानी रहेगी। इसके अलावा दवाइयाँ और मशीनें या जो भी चीज़ें चिकित्सा के लिए ज़रूरी हैं वो भी ये दूर दराज के गाँव में पहुँच सकेंगी। तो सड़कें, सड़कें तो एक दूसरा क्षेत्र है। फिर मास मीडिया का क्षेत्र, टीवी, रेडियो, इंटरनेट, अखबार तो ये चीज़ें में अगर हेल्थ एजुकेशन, स्वास्थ्य वर्धक जानकारी छपे तो ये लोगों के लिए, स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़रूरी है। जैसे कि किस प्रकार से मच्छरों से और मक्खियों से नुकसान होता है, इनसे किस प्रकार से बचा जाए। फिर जो डिज़ास्टर कभी कुछ हो, कोई सर, कोई आपदा आ जाए तो वार्निंग देने के लिए उसकी पहले से, या आने के बाद क्या करें क्या ना करें ये बताने के लिए तो मास मीडिया की ज़रूरत है। ये एक और क्षेत्र है जिसका असर पड़ता है आपकी स्वास्थ्य पे। फिर लेजिस्लेशन मतलब लॉ मेकिंग, जो कानून सिस्टम है देश का, ऐसे कानून बने जो कि उन चीज़ों को बढ़ावा दें जो कि आपके स्वास्थ्य पे अच्छा असर डालती हैं और उन चीज़ों को बैन करा जाए जो आपके स्वास्थ्य को खराब करती हैं। ऐसे कानून बनाना कानून क्षेत्र का अधिकार है। इसके अलावा इंडस्ट्रियल क्षेत्र, इससे क्या होगा कि इंडस्ट्रीज बनेंगी तो लोगों को जॉब मिलेगी, लेकिन इसका नुकसान भी हो सकता है कि वो ये फिर हमारे वातावरण को खराब भी करती है इंडस्ट्रीज, तो उसके लिए कानून बनने चाहिए उसके हिसाब से। और उसके अलावा इंडस्ट्रीज बनने से लोगों के पेट में पैसा आने से न्यूट्रिशन बेटर होगा और उस एरिया का ओवरऑल भी डेवलपमेंट होगा, वहाँ सड़कें बनेंगी, सुविधाएँ बनेंगी, तो ये एक इंडस्ट्रियल क्षेत्र है जो अब ये तो नहीं हो सकता ना कि जो वहाँ पे प्राइमरी हेल्थ सेंटर है, प्राथमिक चिकित्सा केंद्र है, वो आपको ये सारी सुविधाएँ देगा, इतने सारे क्षेत्र, इतने सारे सेक्टर इन्वॉल्व हैं, वो सब वही देगा, क्योंकि उनके पास ये सारी चीजें तो नहीं होंगी ना। तो वहाँ तो डॉक्टर बैठते हैं, नर्सेज बैठती हैं, ये लोग बैठेंगे, लेकिन जो टीम वहाँ पे बैठती है उनका काम है लोगों को इस बारे में जानकारी देना कि जिससे लोगों को ये पता रहे कि ये सारे क्षेत्रों में भी हमें ज़रूरत है, और वो फिर सरकार से ये सारे क्षेत्रों का इनपुट मांगे कि हमारे एरिया में ये सब डालो जिससे हमारा स्वास्थ्य बेटर हो। और इसीलिए जो नेशनल डेवलपमेंट प्लानिंग चलती है उसमें सारे क्षेत्रों के लोग इन्वॉल्व होने चाहिए, जिसको कहते हैं multi disciplinary team including health administration. तो ये तो हो गया ऊपर की बात। उसके अलावा लोकल लेवल पे, गाँव के लेवल पे या एक कॉलोनी के लेवल पे जो सारे सेक्टर्स हैं, स्पेशली जो सेक्टर कमज़ोर है उसको डेवलप करें, लोग खुद करें, सरकार से मांग के करें, थोड़ा खुद करें, तो उससे वहाँ की हेल्थ सिचुएशन बेटर होगी। और ये तभी होगी जब लोकल लेवल पे भी इंटर सेक्टोरल कोऑर्डिनेशन होगा। जैसे कि किसी मान लो कॉलोनी में एक आर डब्ल्यू ए बनती है तो उसमें एक हेल्थ का कोई बंदा हो, कोई सड़कों का बंदा हो, कोई नालियों का प्रबंधन वाला बंदा हो, कोई जल बोर्ड से हो, कोई मास मीडिया से हो, ये लोग मिलके जब लोकल इसको इस तरह की कमेटीज गाँव में बनाई गई हैं एनएचएम में, तो ये इंटर सेक्टोरल कोऑर्डिनेशन या बहुक्षेत्रीय कोऑर्डिनेशन अचीव करते हैं लोकल लेवल पे भी। फिर है चौथा प्रिंसिपल अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी। पहले इसकी डेफिनेशन, डब्ल्यू एच ओ ने डेफिनेशन दी है, methods, procedures, technique and equipment that are scientifically valid, adapted to local needs, acceptable to users and recipients, maintainable with local resources. वो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाए स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए जो कि साइंटिफिकली साउंड हो। मतलब ये नहीं हो कि कोई भी सस्ती या कोई ऐसे तरीका यूज कर लिया जाए क्योंकि वो सस्ता है, इसके पीछे साइंटिफिकली साउंड प्रिंसिपल होना चाहिए। लेकिन अडेप्टेड टू लोकल नीड्स मतलब इस तरह से वो प्रस्तुत किया जाए, इस तरह से वो यूज किया जाए कि लोगों को अटपटा ना लगे, लोगों को एक्सेप्टेबल हो और मेंटेनेबल विद लोकल रिसोर्सेज, ऐसी चीज जो कि आगे भी इस्तेमाल की जा सके। ये नहीं कि सरकार ने एक बार दे दी और जब वो खत्म हो गई तो फिर वो चीज़ अब है ही नहीं। तो टेक्नोलॉजी ऐसी जो कि साइंटिफिकली तो साउंड हो और लोकल लोगों, लोगों से खुशी से इस्तेमाल भी करें और वो सालों साल बनी भी रह सके। तो इसका क्या मतलब है? Appropriate technology means any technology जिससे कि जो कंट्रीज के रिसोर्सेज हैं उनका इकोनॉमिकल यूज हो सके। रिसोर्सेज मतलब पैसा, लोग, स्किल वगैरह। जहाँ पे कि मशीनरी या इक्विपमेंट अगर इन्वॉल्व है तो वो सिंपल मशीन, जितना हो सके उतनी सिंपल मशीनरी बनानी चाहिए, आराम से चल सके और उसकी रिपेयर भी, उसकी अगर थोड़ी बहुत मरम्मत की जरूरत हो वो आराम से हो सके। और ये कोशिश की जानी चाहिए कि जितना हो सके वो आपको और क्लियर करने के लिए हम अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी के एग्जाम्पल देते हैं। O R S, oral rehydration salt. पहले जब किसी बच्चे को उल्टी दस्त में पानी की कमी हो जाती थी तो ग्लूकोज चढ़ाया जाता था, इंट्रावीनस फ्लूइड दिए जाते थे ताकि पानी की कमी पूरी की जा सके। लेकिन फिर ये ओ आर एस जब बन गया तो बहुत सस्ते में बच्चे की पानी की कमी पूरी की जा सकती है क्योंकि ये पानी में घोल के मुँह से पिलाया जा सकता है। दूसरा एग्जाम्पल है वैक्सीन वायल मॉनिटर। जो वैक्सीन हीट गर्मी को एक्सपोज हो जाती है, ठीक से ठंडे में नहीं रखी जाती, वो खराब हो जाती है। तो वो वैक्सीन जानने के लिए हमें लैब में टेस्ट करना पड़ता है जो कि बहुत एक्सपेंसिव होता है। उसकी जगह एक वैक्सीन वायल मॉनिटर डेवलप किया गया है जो वैक्सीन के ऊपर लग जाता है और अगर उस पर ठीक से फ्रिज में नहीं रखा गया है तो उसका रंग बदल जाता है। तो आपको लैब तक ले जाने की जरूरत नहीं, आपको पता है कि इस वैक्सीन को इस्तेमाल नहीं करना। तो आपने लैब के इतने सारे इन्वेस्टमेंट बचा लिया।
तीसरा एग्जाम्पल है बायोगैस सिस्टम, गोबर गैस जिसको बोलते हैं। अब पाइप नेचुरल गैस या एलपीजी सिलेंडर तो बड़े महँगे पड़ सकते हैं, सालों लग सकते हैं कि आपके गाँव में ये चीज़ पहुँचे। तो जो गोबर गैस है वो लोकली बन के और लोगों के लिए खाना पकाने का साफ ईंधन का इंतजाम हो सकता है सस्ते में। नीरी ने सेफ ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करने के लिए ये भी एक उसका एलिमेंट था। तो वही बड़े बड़े प्लांट लगा के और नलों में पानी पहुंचाना पॉसिबल शायद ना हो सरकारों के लिए, तो नीरी ने तरीका निकाला है पॉट क्लोरिनेशन। इसके अलावा लोग घरों में क्लोरीन टैबलेट्स इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि बहुत सस्ती होती हैं और आराम से लोकल केमिस्ट के पास मिल जाती हैं। तीसरा तरीका है कि हर दूसरे दिन जो कुएँ हैं गाँव के उनको क्लोरिनेट कर दिया जाए। और ये कौन करेगा? विलेज हेल्थ गाइड या वहाँ की जो आशा या वहाँ के जो मेल मल्टीपर्पज वगैरह वो कर देंगे, कर सकते हैं। मतलब समाज के खुद के लोग सिखा दो तो वो हर दूसरे दिन कुएँ को क्लोरिनेट कर सकते हैं। माओ को सिखाया जाए कि पानी को कितनी देर तक उबालना है, कब तक उबालना है, स्पेशली छोटे बच्चों के लिए, तो साफ पानी बच्चों को कम से कम मिल जाएगा। एक और एग्जाम्पल है कि फर्स्ट एड की किट बन सकती है लोकली अवेलेबल चीज़ों से, जैसे कि बाँस की बनी हुई स्प्लिंटिंग किसी कई फ्रैक्चर्स के लिए। एक सिंपल किट बनाई जा सकती है स्नेक बाइट के लिए, जिसमें कि वो लोकल हीलर जो चीज़ें यूज़ करते हैं, जैसे कि बांधना और खून चूसने के तरीके, छोटा साफ सुथरा ब्लेड, इनको मिला के स्नेक बाइट की किट बनाई जा सकती है लोकली अवेलेबल चीज़ों से। एक और एग्जाम्पल है हैंड सेंट्रीफ्यूज। सेंट्रीफ्यूज की चीज़ें बहुत ज़रूरत बहुत चीज़ों में पड़ती है, ये बिजली से चलती हैं, पैक्ड सेल जैसे बनाई जाती हैं इसके लिए। तो पीसीवी पैक्ड सेल वॉल्यूम जाने के लिए ये हैंड सेंट्रीफ्यूज की बहुत ज़रूरत, सेंट्रीफ्यूज की बहुत ज़रूरत होती है। लेकिन कई गाँव में तो बिजली नहीं होती तो ये कैसे चलेगी? तो हाथ से चलाने वाली सेंट्रीफ्यूज काफ़ी यूजफुल होती है, स्पेशली अगर कहीं पे पावर कट हो तो। फिर है ग्रोथ चार्ट। जो कम्युनिटी health workers हैं वो खुद ही अपनी कम्युनिटी के बच्चों की बढ़त पे नज़र रख सकते हैं कि बच्चा ठीक ठाक बड़ा हो रहा है कि नहीं हो रहा, तो इसलिए ये ग्रोथ चार्ट बनाए गए हैं। वासक अपरेटस एक ऐसी चीज़ है जिससे आराम से नसबंदी की जा सकती है और नसबंदी से एसोसिएटेड जो साइड इफेक्ट्स होते हैं वो उससे बहुत कम हो जाते हैं और अच्छी उसकी संभावना बनी रहती है कि आगे जाके कभी नसबंदी को उल्टा करने की ज़रूरत पड़े, नस खोलने की ज़रूरत पड़े तो उसका भी इसमें स्कोप रहता है।
फिर लेटेस्ट अभी जो देखा गया है कि जो गार्लिक होता है, लहसुन, उसका रस, ये पाया गया कि ये बहुत अच्छा एंटी बैक्टीरियल है। तो अगर गाँव में किसी को चोट लग जाए या इन्फेक्शन हो जाए तो गार्लिक जूस जो है वो काफ़ी इफ़ेक्टिव हो सकता है। तो इसके लिए आप इम्पोर्टेंट और महँगे एंटीसेप्टिक या एंटीबायोटिक्स को लहसुन के जूस से रिप्लेस करके आराम से सस्ते में और मोर इफ़ेक्टिव तरीके में घाव का ट्रीटमेंट कर सकते हैं।